हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the learning circle पे। दोस्तों, आज अपन चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में पढ़ेंगे, जिसे इंग्लिश में COMPOUND INTEREST कहते हैं। दोस्तों, एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं COMPOUND INTEREST से। इसी क्रम में मैं आपके लिए ये चैप्टर लेके आ गया हूँ। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यदि किसी धनराशि का दो वर्ष में पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से, वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर छः दशमलव दो पाँच रुपये है तो वह धनराशि ज्ञात करो। इसका दोस्तों डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, मैं लिख देता हूं आपके लिए। डी मतलब अंतर बराबर मूलधन दर बटे सौ की घात में दो। ठीक है, अब अंतर तो उनने अपन को दे रखा है छः दशमलव दो पाँच बराबर, और अपन से क्या धनराशि पूछिए जो कि पी प्रिंसिपल कहते हैं इसे, दर दे रखी है उनने अपन को पाँच बटे में सौ ही रखते हैं हमेशा, और दो, क्योंकि दो वर्ष का ही होता है, तीन वर्ष के लिए अलग फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब देखिए छः दशमलव दो पाँच का अगर अपन दशमलव हटाएंगे तो नीचे क्या आ जाएगा, बटे में सौ आ जाएगा पी। अब देखिए पाँच का स्क्वायर हो जाता है अपना पच्चीस, और सौ गुणा सौ लिख लेता हूँ क्योंकि घात दो की लगी है तो ये दो बार गुणा होंगे आपस में। ठीक है, सौ से ये सौ कट जाता है, देख लेते हैं छः सौ पच्चीस गुणा सौ, ये पच्चीस कहाँ आ जाएगा नीचे, और ये सौ इसके साथ गुणा हो जाएगा, बटे में पच्चीस और ये बराबर मूलधन। ठीक है, पच्चीस से काट लेते हैं, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस से जाएगा पच्चीस बार में छः सौ पच्चीस, इसका स्क्वायर होता है पच्चीस का छः सौ पच्चीस, पच्चीस गुणा सौ कितना हो जाएगा पच्चीस सौ रुपये। जो अपनी धनराशि है वो कितनी हो गई, पच्चीस सौ रुपये आ जाती है। देख लेते हैं कौन सा अपना आंसर हो जाता है, ए अपना राइट आंसर हो जाता है। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, यदि एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से पाँच वर्षों में तीन गुनी हो जाती है तो उसी दर से कितने वर्षों में नौ गुनी हो जाएगी। बड़ा ही आसान तरीका होता है दोस्तों इसके लिए, देख लीजिए, बड़ा शॉर्ट में कर दूंगा। पाँच वर्षों में कितनी हो रही है, तीन गुनी, और अब इन्होंने पूछा है कितने वर्षों में नौ गुनी हो जाएगी। देखिए कुछ नहीं करना होता, नीचे वाला जो होता है ना इसे लिख सकते हैं अपन तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं, तीन का वर्ग अपन इसे लिख सकते हैं क्योंकि ये नौ है। जो वर्ग होता है ना उसका गुणा किससे होता है, जो इस तरफ लिखा हुआ है ना इससे गुणा हो जाता है, बस डायरेक्ट ही आ जाता है आंसर। पाँच गुणा दो बराबर कितना आ जाएगा, दस वर्ष। दोस्तों ये तो हो गया एक टाइप का क्वेश्चन, मैंने इसके ऐसे दो टाइप के क्वेश्चन ले रखे हैं। ठीक है, इसमें क्या अभी तो घात बन गई, ये घात कब बनाते हैं अपन, जब यहाँ पे आधार तीन आ रहा है और यहाँ पे भी तीन आधार आ रहा है। ठीक है, तब तो डायरेक्ट हो जाता है। अगर यहाँ पे आधार अलग अलग आ जाते हैं तो उसके लिए अलग तरीका है, वो मैं आपको अगले क्वेश्चन में बताता हूँ। देखिए इसका आंसर कितना हो जाएगा, दस वर्ष, ए ऑप्शन अपना राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से छः वर्षों में चार गुना हो जाती है तो कितने वर्षों में यह राशि आठ गुना हो जाएगी? देखिए छः वर्षों में कितनी हो रही है? चार गुना। और अब पूछ रहे हैं कितने वर्षों में आठ गुना हो जाएगी। देखिए अब ये चार गुना से आठ गुना हो रही है तो यहाँ पे आधार अलग अलग है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे नौ, आठ है, तो ठीक है। तो अपन क्या इसे किसी का वर्ग तो लिख नहीं सकते, आठ किसी का वर्ग होता नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, ऊपर और नीचे वाले दोनों को ही थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। ठीक है, मैं लिख देता हूँ आपके लिए कि कैसे करते हैं। देखिए क्या करना होता है अपन को, यहाँ पे जो छः लिखा है ना, इसे लिखना पड़ेगा तीन गुणा दो, ठीक है, और जो चार लिखा है इसे लिखना पड़ेगा दो की घात दो, ठीक है, और जो नीचे वाला आठ है इसे लिख लेंगे दो की घात तीन, और अपन को जो निकालना है वो अपना इस प्रकार से निकल सकता है। ठीक है, अब अपन को करना क्या होता है दोस्तों, वैसे डायरेक्ट अगर मैं आपको बताऊं ना तो तीन का गुणा आगे वाले तीन से हो जाएगा, क्योंकि दो से ये दो कट जाता है और तीन का गुणा तीन से हो जाता है, नौ वर्ष अपना आंसर डायरेक्टली आ जाएगा। ठीक है, ये तो हो जाएगा इस तरीके से, लेकिन अगर आप ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं तो इसमें क्या होता है, जो छः लिखा है छः का गुणा तो तीन से हो जाता है और भाग में क्या आ जाता है, ये जो दो लगा हुआ है घात में, इससे भाग अपन को देना पड़ जाएगी। ठीक है, क्योंकि हर किसी में ये घात एक रहती है तो तो कुछ होता नहीं है नीचे रखने से, इस बार अपन को ये दो से भाग देना पड़ेगा। ठीक है, छः तिया अठारह बटे में दो कितना आ जाएगा, नौ वर्ष। ऐसे भी निकाल सकते हैं और डायरेक्ट तीन गुणा ये वाले तीन से करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ वर्ष डायरेक्ट ही आ जाएगा। दोस्तों अपना ये आंसर हो जाता है। देखिए कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक व्यक्ति दस हज़ार रुपये एक वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की दर आठ प्रतिशत पर देता है, यदि वह ब्याज छमाही संयोजित करता है तो कितना ब्याज अधिक मिलता है। पहले छमाही वाला लगा लेते हैं। अमाउंट बराबर प्रिंसिपल वन प्लस आर बटे दो सौ की घात दो एन। ठीक है, प्रिंसिपल डाल देते हैं मतलब ना मूलधन दस हज़ार प्लस दर कितनी दे रखी है आठ बटे में दो सौ और दो गुणा एक वर्ष है तो ठीक है, काट लेते हैं, चार दूनी आठ और चार पंचे बीस जीरो दो एकम दो, और ये कितनी बार में कट जाएगा पच्चीस बार में, तो पच्चीस गुणा एक प्लस एक कितना हो जाएगा छब्बीस बटे पच्चीस की घात दो, और यहाँ पे कितना आ जाएगा दस हज़ार। सॉल्व कर लेते हैं, दस हज़ार गुणा छब्बीस गुणा छब्बीस बटे में पच्चीस गुणा पच्चीस, क्योंकि घात दो थी तो दो दो बार लिख लिया, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस से चार आठ बारह सोलह बार में कट जाएगा। ठीक है, छब्बीस इंटू छब्बीस होता है अपना छः सौ छिहत्तर गुणा सोलह होगा, यहाँ पे कर देता हूँ छः सौ छिहत्तर गुणा सोलह, छकनक छत्तीस, छः सात बयालीस और तीन पैंतालीस, छकनक छत्तीस और चार चालीस, छः कम छः, सात एकम सात और छः कम छः, छः प्लस पाँच ग्यारह, सात और एक आठ, छः चार दस, कितना हो गया दस हज़ार आठ सौ सोलह।
ठीक है, अब अपन कर लेते हैं वार्षिक वाला। अमाउंट बराबर प्रिंसिपल वन प्लस आर बटे सौ की पावर में एन डाल दें, दस हज़ार वन प्लस आठ बटे सौ की घात में एक, काट लें, चार दूनी आठ और कितनी बार में चला जाएगा, पच्चीस बार में। ठीक है, पच्चीस और दो कितना हो गया, सत्ताईस, तो दस हज़ार गुणा सत्ताईस बटे पच्चीस काट लेते हैं, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, कितना आ गया, चार हज़ार, चार सत्ते अट्ठाईस, दो चार दूनी आठ, नौ दस, कितना आ गया, दस हज़ार आठ सौ। ऊपर अपना आया था दस हज़ार आठ सौ सोलह, दोनों को घटा लेते हैं। देखिए अंतर बराबर कितना आ जाएगा, दस हज़ार आठ सौ सोलह माइनस दस हज़ार आठ सौ बराबर कितना आ जाएगा, सोलह रुपये। तो ये सोलह रुपये क्या अपना आंसर हो जाता है दोस्तों। देख लेते हैं ऊपर कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए चक्रवृद्धि ब्याज से कौन सी धनराशि एक वर्ष के अंत में साढ़े छः सौ तथा दो वर्ष के अंत में छः सौ छिहत्तर हो जाएगी। तो अपन दोनों ही लिख लेते हैं, छः सौ छिहत्तर और छः सौ पचास, दोनों धनराशियाँ, इनका अंतर निकाल लेते हैं। अंतर कितना आ रहा है, छब्बीस रुपये। तो ये कह सकते हैं अपन कि ये छब्बीस रुपये है ना, साढ़े छः सौ रुपये पे एक वर्ष का ब्याज कितना मिल रहा है अपन को, छब्बीस रुपये मिल रहा है। तो अपन इससे क्या दर निकाल सकते हैं। ठीक है, अपन अपना एस आई वाला फॉर्मूला लगा देंगे, एस आई बराबर पी आर टी बटे में सौ लिख लेंगे। कितना आया था अपना ब्याज, छब्बीस रुपये रख लेंगे अपन, और प्रिंसिपल मतलब ठीक है मूलधन अपन साढ़े छः सौ रख लेंगे, दर अपन को निकालनी है और समय अपन एक वर्ष रख लेंगे, बटे में सौ, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी। देखिए आर बराबर क्या आएगा, छब्बीस गुणा दस बटे में पैंसठ, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह पंचे पैंसठ और पाँच दूनी दस। तो यहाँ से दर कितनी आ गई आपकी, चार परसेंट। दर तो आपकी आ गई दोस्तों, लेकिन आपको क्या निकालना है, धनराशि निकालना है। क्या निकालना है, धनराशि। तो धनराशि के लिए आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। देखिए मैं आपके लिए कर देता हूँ। अब देखिए अपन जानते हैं कि साढ़े छः सौ रुपये पे अपन को कितना छब्बीस रुपये ब्याज मिल गया, मिल गया, आसानी से समझ में आ रहा है ये वाली बात। अब अपन को जब अपन इसे सॉल्व करेंगे तो अपन को वही वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, अमाउंट वन प्लस आर बटे सौ की पावर में एन, इस फॉर्मूले से ही सॉल्व होगा। देखिए अमाउंट में अपन क्या लिख देंगे, साढ़े छः सौ, मूलधन अपन को निकालना है, दर अपनी चार और घात में एक, ठीक है, काट लेते हैं, चार एकम चार, पच्चीस बार में जाएगा, पच्चीस प्लस एक छब्बीस बटे पच्चीस। देखिए गुणा कर लेते हैं, तेरह गुणा साढ़े छः सौ गुणा पच्चीस बटे में छब्बीस बराबर पी, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह पंचे पैंसठ, जीरो, दो से कट जाएगा पच्चीस बार में, पच्चीस गुणा पच्चीस होगा आपका छः सौ पच्चीस। तो यहाँ से क्या छः सौ पच्चीस अपना क्या निकल आएगा, मूलधन निकल आएगा।
यही आपसे पूछा था, ये धनराशि अपनी आ जाती है 625। देख लेते हैं, ए ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कोई धनराशि पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज नौ सौ दस रुपये हो और ब्याज की दर सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत हो तो तीन वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करो। देखिए फॉर्मूला क्या होता है अपना, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल वन प्लस आर बटे सौ की घात एन। अपन को क्या अमाउंट नहीं दे रखा है, अपन को चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है, तो उसमें अपन क्या करेंगे, मूलधन जोड़ देंगे, तो इससे क्या बन जाएगा अमाउंट बराबर पी वन प्लस रेट कितनी दे रखी है अपन को, सोलह सही दो बटे तीन, सोलह सही दो बटे तीन कितना होता है अपना, देख लेते हैं, सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास बटे तीन, तो पचास बटे तीन सौ हो जाएगा ये, और घात कितने की आएगी, दो की, क्योंकि दो वर्ष का निकालना है। जीरो जीरो कट जाएगी, पाँच छक्के तीस, छः और एक कितना हो जाएगा सात बटे छः, घात दो है तो दो बार लिख लेता हूँ। अब देखिए नौ सौ दस प्लस पी, इनका यहाँ गुणा कर लेते हैं, सात सतैया उनचास, उनचास पी बटे में छत्तीस, नौ सौ दस पी, ठीक है, नौ सौ दस प्लस पी यहाँ पे आ जाएगा। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं दोस्तों, पी को उस साइड भेज लेते हैं, उनचास पी बटे छत्तीस माइनस पी बराबर कितना हो जाएगा नौ सौ दस, उनचास पी में से छत्तीस पी घटा लेंगे, कितना बचेगा देख लीजिए, घटा के नौ में से छः जाएगा तो तीन, चार में से तीन जाएगा तो एक, तेरह पी बच जाएगा यहाँ पे, काट लेते हैं, पी बराबर नौ सौ दस गुणा छत्तीस बटे में तेरह, तेरह एकम तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे और जीरो, तो पी बराबर अपना कितना आ जाएगा सात छंग बयालीस, दो सात तीन इक्कीस और चार पच्चीस, पच्चीस सौ बीस अपना क्या यहाँ से मूलधन निकल आता है। ठीक है दोस्तों, अब मूलधन तो अपना निकल आया है, लेकिन अपन को क्या साधारण ब्याज निकालना है तीन वर्षों का। ठीक है, तो उसके लिए अपन को अलग से फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, यहाँ पे लगा देता हूँ, एस आई बराबर पी आर टी बटे में सौ। मूलधन कितना आ गया पच्चीस सौ बीस रुपये गुणा दर अपनी कितनी है पचास बटे तीन बटे में सौ, और तीन वर्ष का अपन को निकालना है, तो तीन से तीन कट गया और पचास दूनी सौ और दो से ये से काट लेते हैं, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छक्के बारह और जीरो, तो कितना आ गया अपना साधारण ब्याज बारह सौ साठ रुपये अपना यहाँ से आंसर आ जाता है दोस्तों। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए पाँच हज़ार रुपये डेढ़ वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की छः प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। अब डेढ़ वर्ष दे रखा है, इसके लिए फॉर्मूला अलग लगता है, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल वन प्लस आर बटे हंड्रेड की घात एन, और फिर से लगाना पड़ेगा वन प्लस आर बटे सौ की घात में, यहाँ पे क्या हो जाता है आर और एन का गुणा हो जाता है दोस्तों। इस तरीके से फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगी। तो अमाउंट बराबर पाँच हज़ार प्रिंसिपल डाल दिया मैंने, वन प्लस आर कितना दे रखा है अपन को, छः बटे सौ, डेढ़ साल है तो एक साल यहाँ रख देंगे और आधी साल वहाँ पे रख देंगे, तो आर कितना है छः गुणा आधा यहाँ रख दिया, बटे में कितना है सौ। सॉल्व कर लें, दो तीन छः, यहाँ पे से कितना हो जाएगा एक सौ तीन बटे सौ बचेगा, और बाकी यहाँ पे देखिए पाँच हज़ार गुणा दो तीन छः और ये कितनी बार में पचास बार में, तो तिरपन बटे पचास। सॉल्व कर लेते हैं, जीरो से जीरो कट जाएगी, ये गया सौ बार में, तो सौ गुणा तिरपन गुणा एक सौ तीन बटे में सौ, सौ से सौ कट जाएगा, तो अमाउंट बराबर कितना आ जाएगा एक सौ तीन गुणा तिरपन। कर लेते हैं कितना होता है, एक सौ तीन गुणा तिरपन, तीन का नौ, तीन इंटू जीरो जीरो, तीन एकम तीन, पाँच तिया पंद्रह, एक पाँच एकम पाँच, चार पाँच, फाइव फोर फाइव नाइन। ये तो अपना क्या आ गया, अमाउंट निकल के आ गया। अब देख लेते हैं क्या पूछा है इनने, ब्याज पूछा है इनने दोस्तों। तो अपन ब्याज निकालने के लिए क्या करेंगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल को घटाएंगे, ठीक है, मिश्र धन में से मूलधन को, और मूलधन कितना है अपना पाँच हज़ार, घटाने पे कितना आएगा चार हज़ार चार सौ उनसठ रुपये। ये अपना आंसर हो जाएगा दोस्तों। देख लेते हैं कौन सा है, डी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए कितने वर्षों में पंद्रह सौ रुपये चक्रवृद्धि ब्याज की दर दस प्रतिशत से अठारह सौ पंद्रह रुपये हो जाता है यदि ब्याज वार्षिक संयोजित हो। ठीक है, अब पंद्रह सौ रुपये कितना हो रहा है, अठारह सौ पंद्रह, तो अपन देख लेते हैं, पंद्रह सौ यहाँ लिख लिया और अठारह सौ पंद्रह यहाँ आ जाएगा। फॉर्मूला मैं नहीं लिख रहा हूँ, बार बार लिखने से कोई मतलब नहीं। देखिए वन प्लस आर, आर अपन को दस परसेंट दे रखा है और अपन को वर्ष निकालनी है, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, इसे बटे में ले जाएंगे, इसके नीचे आ जाएगा ये, ठीक है, जीरो से जीरो कट गई, दस और एक ग्यारह बटे दस की घात क्या हो जाएगी एन। इसे काट लेते हैं अपन दोस्तों अगली स्टेप में, बटे में पंद्रह सौ काटें, पाँच से काटते हैं, पाँच तिया पंद्रह, पाँच छक्के तीस और पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह जीरो, ग्यारह बटे दस की घात में एन, कितना बच गया तीन सौ तिरसठ बटे में तीन सौ बराबर ग्यारह बटे दस की घात एन। वैसे ज़्यादातर देखा जाए तो ये ग्यारह बटे दस ही इस तरफ बनता है और फिर अपन इनसे काट लेते हैं ग्यारह बटे दस से ग्यारह बटे दस को, और फिर घातें रहती हैं उन्हें इक्वेट करते हैं, ठीक है। और काट लेते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन से कट जाएगा सौ बार में, अपन एक सौ इक्कीस बटे सौ बराबर ग्यारह बटे दस, इसे अपन क्या लिख लेंगे ग्यारह बटे दस का होल स्क्वायर बराबर ग्यारह बटे दस की घात एन, इससे कट जाएगा तो एन बराबर कितना आ जाएगा दो, तो दो वर्ष अपना आंसर आ गया दोस्तों। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए दस परसेंट पर एनम की दर से तीन वर्षों के लिए एक निश्चित राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर तिरानवे रुपये है, राशि ज्ञात करें। देखिए तीन वर्षों के लिए दे रखा है और ये अंतर, तो देखिए तीन वर्षों के अंतर का फॉर्मूला क्या होता है, अंतर बराबर पी आर बटे सौ की घात में दो और साथ में तीन सौ प्लस आर बटे सौ। सबसे आसान तरीका ये दो वर्ष वाला और साथ में इसे लगा देंगे तो तीन वर्ष का बन जाता है। अंतर उन्होंने दे रखा है तिरानवे और पी अपन को निकालना है राशि और आर दे रखा है दस परसेंट वार्षिक दर और बटे में सौ, तीन सौ प्लस दर कितनी है दस बटे में सौ, ठीक है। और सॉल्व कर लेते हैं, तिरानवे पी कितना आ जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, एक बटे में सौ गुणा तीन सौ दस बटे में सौ, ठीक है, जीरो से जीरो अपना कट जाएगा। देखिए बाकी सबको त्रिया गुणा कर देते हैं उस तरफ, ये सब ऊपर चले जाएंगे, तिरानवे गुणा सौ गुणा दस और इकतीस कितना नीचे आ जाएगा बराबर पी। काट लें, इकतीस तिया तिरानवे कितना आ जाएगा तीन हज़ार, तो तीन हज़ार अपना आंसर आ जाएगा दोस्तों। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है, ए ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों ये। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दस हज़ार का तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा जबकि ब्याज की दर प्रथम वर्ष चार परसेंट, द्वितीय वर्ष पाँच परसेंट और तृतीय वर्ष छः परसेंट हो। इसके लिए काफ़ी आसान तरीका है, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल लेते हैं दस हज़ार गुणा सौ में चार जोड़ेंगे एक सौ चार बटे सौ, द्वितीय वर्ष के लिए सौ में पाँच जोड़ेंगे एक सौ पाँच बटे सौ, तृतीय वर्ष के लिए एक सौ छः बटे सौ हो जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी। अब क्या बचा, एक सौ चार गुणा एक सौ पाँच गुणा एक सौ छः बटे में सौ, और काट लेते हैं पाँच से, पाँच दूनी दस जीरो, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, दो से काट लें, दो पंचे दस, दो तीन छः और ये दस बार में कट गया। गुणा कर लेते हैं एक सौ चार गुणा इक्कीस गुणा तिरपन बटे में दस, इन तीनों का गुणा करना है। पहले मैं एक सौ चार गुणा इक्कीस कर लूँ, एक सौ चार, चार दूनी आठ, जीरो, दो एकम दो, कितना हो जाएगा इक्कीस सौ चौरासी। अब इसमें क्या क्या गुणा कर लेते हैं, अपना क्या बच रहा है अब एक सौ, अब तिरपन से गुणा कर लेते हैं, तिरपन से गुणा करेंगे तो चार तिया बारह, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस, तीन एकम तीन, चार पाँच, तीन दूनी छः, पाँच चौको बीस, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, पाँच एकम पाँच चार नौ, पाँच दूनी दस, दो पाँच सात नौ और छः पंद्रह, कितना आ गया अपना ग्यारह सत्तावन बावन बटे में दस। एक गिन के पीछे से क्या लगा लेते हैं दशमलव, कितना हो जाएगा बीस। अब देखिए ये तो अपना क्या आ गया, अमाउंट आ गया, लेकिन अपन को क्या निकालना है, ब्याज निकालना है, तो इसमें से अपन को क्या दस हज़ार घटाने पड़ेंगे। अमाउंट माइनस प्रिंसिपल ही क्या होता है अपना सी आई होता है। तो अपन को चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए इसमें से क्या घटाना पड़ेगा, मूलधन को घटाना पड़ेगा, जो कि कितना है दस हज़ार। ठीक है, कितना आएगा पंद्रह सत पचहत्तर दशमलव दो ज़ीरो। ये अपना आंसर आ गया दोस्तों। देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है पंद्रह सौ पचहत्तर वाला। देखिए ये ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करें और लाइक भी करें।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।